हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का Lesson 16 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे संवैधानिक विकास के बारे में। इस लेसन को टोटल हम तीन पार्ट में कवर करेंगे। पार्ट वन की वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, साइमन कमीशन, जिसके अंदर में हमने पढ़ा था। अगर अभी तक आपने पार्ट वन की वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर में आपको एम एच आई नाइन के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप पार्ट वन की वीडियो को देख सकते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर में हम पार्ट टू को कवर करने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे नेहरू रिपोर्ट के बारे में। नेहरू रिपोर्ट है कि क्या विशेषता है और इस रिपोर्ट के अंदर में कौन-कौन से प्रावधान थे, क्या खासियत थी, क्या-क्या सुझाव दिए गए, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। जो हमारा पार्ट थ्री रहेगा, जिसके अंदर में हम बात करेंगे 1935 के कानून के बारे में, तो 1935 का कानून क्या था और उसके प्रावधान क्या थे, उसके बारे में हम पार्ट थ्री के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का हमारा जो वीडियो है पार्ट टू का, उसको कवर करते हैं। देखो, अब यहाँ पे ना आपको अपना जो सोच है ना, जो सोचने की शक्ति है, थोड़ा सा विकसित करना है और ये चीज़ें समझना है कि हमारा देश 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को तो आज़ाद हुआ। आज़ादी का जो इतिहास है पीछे काफ़ी समय से मैं आपको पढ़ाते आ रहा हूँ, तो आपने समझ चुके हो कि किस किस तरह की कौन कौन से आंदोलन हुए, क्या क्या मूवमेंट चला और भारत की स्थिति क्या रही, हिंदू मुस्लिम जो महिलाएं थी उनका क्या रोल रहा, सब कुछ आपको समझ में आ चुका है। अब यहाँ पे आता है ना एक सोच के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं, एक मानसिकता जो पहले से ही सेट है, पहले से ही एक सेट मानसिकता है कि ये लोग ऐसे हैं, ठीक है, इस तरह की मानसिकता के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अब जैसे जो ब्रिटिश सरकार था उनके हम कहीं ना कहीं गुलाम थे, कहीं ना कहीं क्या मतलब पूरी तरह से हम उनके गुलाम थे। अब गुलामी के दौर में उनकी कहीं ना कहीं एक मानसिकता ये बन चुकी थी कि हम कुछ नहीं कर सकते, अगर हमें देश आज़ाद भी कर दिया, हमारे हाथ में अगर देश दे भी दिया तो हम चला नहीं सकते, हम मतलब इस तरह से आ जाएगा कि भुखमरी अकाली छा जाएगा, ठीक है, अंडर एस्टिमेट करना ना, इस तरह की चीज़ें वहाँ पे देखी जा रही थी। साथ साथ में भारत की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी ना, दो सबसे बड़ी मेजर प्रॉब्लम देखी जाती है। एक तो होती है कि डाइवर्सिटी, भारत के अंदर में बहुत ज़्यादा विविधता थी, ठीक है, जो लोग थे बहुत ज़्यादा बटे हुए थे, ठीक है, हिंदू मुस्लिम जाति, ब्राह्मण सिख ईसाई, ठीक है, राजपूत ब्राह्मण, वो छोटे कास्ट बड़े कास्ट, ठीक है, अमीर गरीब, भाषा के आधार पर, अलग अलग रंग के आधार पर, अलग अलग तरीके से ना लोग बटे हुए थे भारत के अंदर। इस डाइवर्सिटी के कारण से ना भारत की जो शक्ति बढ़ने के बजाय वहां पे घट रही थी, पहला चीज ये। दूसरा चीज यहाँ पे क्या था कि जो भारत के लोग थे वो बटे तो हुए थे, भारत जो पूरा भारत भी है ना वो भी 565 टुकड़ों में बटा हुआ था। अब भारत 565 टुकड़ों में कैसे बटा हुआ था, तो भारत के अंदर में जो भी छोटे छोटे राजवाड़े थे ना, राजा थे, वो कहीं ना कहीं अपनी आधिपत्य जमा रहे थे कि ये वाला मेरी टेरिटरी है, ये वाला मेरा सीमा है, ये वाला यहाँ पे, ये चीज़ ऐसे है। तो भारत भी 565 टुकड़ों में बटा हुआ था। तो यहाँ पे दो सबसे बड़े चुनौतियां भारत के सामने आज़ादी के बाद हमें देखने के लिए मिलती है और उससे पहले भी इस तरह की चीज़ें चल रही थी। अब यहाँ पे जब स्वराज पार्टी का गठन किया जाता है तो स्वराज पार्टी के गठन के साथ में ये प्रपोजल रखा जाता है कि हमें एक संवैधानिक तरीके से लड़ाई लड़नी चाहिए, ठीक है। आप जो जो ट्रेडिशनल तरीका है कि आंदोलन करेंगे, चलो ये करेंगे, लड़ाई करेंगे, मारेंगे पीटेंगे, ये वाला जो ट्रेडिशनल तरीका वो तो चलता रहेगा, साथ साथ में हमें एक कानूनी तरीके से, संवैधानिक तरीके से भी लड़ाई लड़ना चाहिए। और संवैधानिक तरीके से अगर हम जवाब डालेंगे ना, दबाव डालेंगे अंग्रेजों के ऊपर में, तो हमारा जो आज़ादी का सफ़र है ना वो जल्दी पूरा हो सकता है। ये एक यहाँ पे लॉजिक यहाँ पे साथ में बिल्डअप हुआ और उसके हिसाब से आगे बढ़ा। अब यहाँ पे जब हम बात करते हैं इन सब के साथ में ना, तो यहाँ पे नेहरू जो थे, नेहरू जी के द्वारा, यहाँ पे हम जवाहरलाल नेहरू की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे मोतीलाल नेहरू जी के बारे में बात कर रहे हैं। नेहरू जी के द्वारा एक रिपोर्ट पेश की गई जिसके अंदर में उन्होंने संविधान किस तरीके से बन सकता है, ठीक है, सर्वदलीय समिति के द्वारा एक मतलब संविधान बनाकर ब्रिटिश सरकार के सामने प्रपोजल रखने का कि देखो ये हमारा संविधान है, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, इसके हिसाब से हम ऐसे ऐसे बात करेंगे, ये इसके अंदर में ड्राफ्ट है, ये प्रपोजल है, इसके अंदर में ये अनुच्छेद है, इस तरीके से चीज़ें यहाँ पे रखने की कोशिश की गई। क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ें करने की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि हमारा देश, हमारे लोग और कानून कौन बना रहा है, तो अंग्रेज सरकार बना रही है। उनको पता ही नहीं कि भारत के अंदर में लोगों को क्या जरूरत है, क्या चीज़ें नहीं है। कानून अगर वो बनाएंगे तो उनको क्या, किस तरह से क्या इंप्लीमेंट होगा, क्या फ़ायदा होगा लोगों का। तो ये एक यहाँ पे प्रॉब्लम था जिसके कारण से ये नेहरू रिपोर्ट लाया गया, जिसके अंदर में इन चीज़ों के ऊपर में बोला गया कि हमारे लोगों के लिए हमें कानून बनाने का हक होना, ठीक है, हम उसके अंदर में पार्टिसिपेट करेंगे, जिसके बाद वो कानून अच्छे से इंप्लीमेंट हो पाएगा और लोगों की भलाई हो पाएगी। ये चीज़ें यहाँ पे चलना स्टार्ट होता है। अब यहाँ पे देखो, भारत के उस समय एक सचिव थे जिनका नाम है लॉर्ड वर्ण हेनेट करके, नेहेट करके यहाँ पे नाम है इनका, वर्ण हेनेट करके। तो इनके द्वारा कहा गया, एक चुनौती दी गई, एक तरह से चैलेंज दिया गया कि आप कुछ नहीं कर सकते, अंडर एस्टिमेट जो मैंने बताया ना आपको स्टार्टिंग में, इस तरीके से आप कुछ नहीं कर सकते। जिसके बाद क्या होता है कि जो भी महत्वपूर्ण भारतीय नेता थे, ठीक है, उनके राजनीतिक दल थे, जो भी राजनीतिक दल उस समय भारत के अंदर में मौजूद थे, उन्होंने सर्वसम्मति से एक संविधान बनाकर ब्रिटिश सरकार के सामने में रखा और उनकी चुनौती को स्वीकार किया। ठीक है, जो लॉर्ड वर्नहेड थे उन्होंने भी उसकी चुनौती को स्वीकार किया कि चलो आप देखते हैं कि क्या कर सकते हो, कैसे कर सकते हो। इस तरीके से चीज़ें यहाँ पे बिल्डअप होती हैं, आगे बढ़ती हैं। आगे मैं बात करूँ तो ब्रिटिश संसद के में जो देशवासी थे, ब्रिटिश संसद के देशवासी थे, उनके द्वारा ये चीज़ें की गई, उनके द्वारा चुनौती दी गई, ब्रिटिश संसद के द्वारा ये सारी चीज़ें रेगुलेट की जाती। जैसे कि आपको पता होगा भारत के अंदर में जो भी कानून बनते थे, जो भी चीज़ें होती थी ना, यहाँ पे भारत के अंदर में नहीं बनाया जाता था, वो ब्रिटिश सरकार के द्वारा ब्रिटेन से बनकर आता था, उसके बाद इसको इम्प्लीमेंट किया जाता था। कुछ भी चीज़ हो गया ना, कुछ भी चीज़ हो गया तो वो वहाँ से बनकर आता था। हेड ऑफिस मान लो ब्रिटेन था। जैसे जैसे बाकी जो देश थे ना, बाकी जो कंट्री थे, चाहे आप कनाडा की बात करो, यूके की बात करो, मतलब कनाडा की हो गया या ऑस्ट्रेलिया के हो गया, न्यूजीलैंड की बात करो, तो इन सब जगहों पे भी सेम चीज़ था और आज भी सेम है। बट यहाँ पे थोड़ा सा स्वाधीनता उनको दे दी गई है, थोड़ा सा अधिकार दे दिया गया है, जिसके बाद में वहाँ पे उनके खुद के पावर है, खुद की विदेश नीति है, खुद की सेना है। बाकी जो मेन हेड बॉडी है ना, अभी भी कहीं ना कहीं ब्रिटेन है, बट वो एक नाम मात्र का वहाँ पे उस तरह की पावर उनके पास लिमिटेड कर दी गई है। ब्रिटेन में जिस तरह बाकी जगहों पे भी सीमित लिमिटेड कर दी गई और भारत स्वतंत्र है।
अब यहाँ पे क्या होता था कि भारत के लोगों के लिए कानून कहाँ से बनकर आ रहा था, ब्रिटिश संसद से बनकर आ रहा था, जिसके बारे में यहाँ पे इस रिपोर्ट के अंदर में बात की गई। उसने क्या किया है कि चुनौती देते हुए कहा था, जो ये लॉर्ड वन हैंड थे, इन्होंने चुनौती देते हुए कहा था कि आयोग का बहिष्कार करना उस समय का समय व्यर्थ है, मतलब जो साइमन कमीशन आया, बाकी जो आयोग आए, उसका बहिष्कार कर रहे थे लोग, ये बेकार है। साइमन कमीशन ने भी क्योंकि प्रपोजल दिया था संघीय कानून का, केंद्र का जो व्यवस्था बने, केंद्र की जो पावर बने, वो संघीय व्यवस्था पर आधारित हो, सारे जितने भी सेंटर ऑफ पावर है ना एक दूसरे से अटैच हो, इसके बारे में साइमन कमीशन के द्वारा बोला गया। काफी सारी चीजें के बारे में बोला गया जो मैंने पीछे की वीडियो में बात किया था, पार्ट वन के अंदर में मैंने डिटेल से बताया था। तो यहाँ पे लॉर्ड वर्ण नहेड करके जो भारत के सचिव थे, उन्होंने ये बोला कि किसी भी आयोग का बहिष्कार करना ना समय का व्यर्थ है, समय को गंवाने जैसा है, समय को वेस्ट करने जैसा है, जब तक वह भारतीय एक सर्वमान्य संविधान का निर्माण नहीं कर लेते। अब यहाँ पे सर्वमान्य संविधान का मतलब क्या है? अब देखो, भारत के अंदर में अलग अलग जाति है, अलग अलग धर्म है, अमीर गरीब, काला गोला गोरा, यहाँ पे अलग अलग तरीके से बटे हुए हैं, बहुत ज़्यादा विविधता है, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, जिसके कारण से सभी लोगों का ये मानना था कि कभी भी एक कानून ऐसा कानून नहीं बना सकते जिसपे सभी लोग एकमत हो जाएं। अगर बोलते हैं कि उसको बीस परसेंट आरक्षण देंगे तो कोई चाहेगा कि यार उसको आरक्षण दे। तो इस तरीके से ना अलग अलग थे जो वहाँ पे प्रॉब्लम आने वाली थी, सबको पता था। बट आज के समय में जो हमारा अगर संविधान देखोगे तो एक एग्जाम्पल बनकर उभरता है सभी देशों के लिए, जो आज से हम हमसे सौ साल पहले आज़ाद हुए या हमसे सौ साल बाद आज़ाद हुए, जब भी आज़ाद हुए ना, जैसा भी था जिस समय भारत आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके आगे और पीछे के जो भी लोग थे ना, उनके लिए एक एग्जाम्पल बनकर आता है हमारा संविधान, जो कभी भी नहीं बदला गया, सबसे बड़ा लिखित संविधान है और टाइम के साथ में मतलब आने वाले दो सौ तीन सौ सालों के हिसाब से वो चल रहा है और आगे चलेगा, इस हिसाब से बनाया गया। तो एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल था उस टाइम के लिए और आज के लिए भी यहाँ पे देखा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे बड़ी वो चुनौती क्या थी इन लोगों के लिए, उनका मानना यह था कि सर्वमान्य संविधान मतलब सभी लोग उसको माने, सभी लोग उसको एक्सेप्ट करें, कोई भी रूल रेगुलेशन बनाओगे कि हाँ चीज़ यहाँ पे ऐसा होना चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए सब लोग एग्री करें, ठीक है, ये बहुत बड़ा दिक्कत है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर बनकर आती है। तो ये चीज़ें थी जिसके कारण से अंग्रेज सब ना एक तरह से मजाक उड़ा रहे थे, या बोल सकते हो हमारे भारतीय लोगों का, कि आप कह रहे हो संविधान बनाओगे, कैसे बनाओगे भैया संविधान अपना, आपके लोग तो आपस में बटे हुए हैं। और कानून का मतलब क्या हुआ कि अगर फांसी की सजा है तो जो अमीर को है वो गरीब को भी है। अब बनाने वाला क्या बोलेगा कि राजपूत को फांसी की सजा होनी चाहिए और उसको फांसी की सजा नहीं होनी चाहिए, तो ऐसा बोलेगा नहीं ना। तो कानून किस हिसाब से बनाओगे, ठीक है। तो ये चीजें यहाँ पे थी कि सर्वमान्य, सब लोग माने। अगर आप कह रहे हो कि महिलाओं को वोट का आरक्षण दो, तो यहाँ पे क्या है, महिलाओं को आप कह रहे हो कि आप घर से बाहर निकलो, ये चीजों करो, पर जिस समय की आप बात करो, जिस टाइम पीरियड की आप बात करो, वहाँ पे महिलाएं क्या थी, घर के अंदर रह रही थी, उनकी अलग एक दायरा सेट किया हुआ था, तो उसको कैसे तोड़ने दोगे आप। तो ये सबसे बड़ी चैलेंजेस वहाँ पे देखने के लिए मिल रही थी और बहुत सारे इस तरह के लाखों चैलेंजेस आपको देखने के लिए मिल जाते हैं।
यहाँ पे मैं आपको ना एक वीडियो रिकमेंड करूँगा, आप देखोगे तो बहुत आपको नॉलेज मिलेगा उस वीडियो से। उस वीडियो को जो एंकरिंग करी है स्वरा भास्कर ने करी है, ठीक है। तो स्वरा भास्कर जी के द्वारा उस वीडियो की एंकरिंग की गई है। आपको राज्यसभा टीवी के ऊपर में यूट्यूब पे जाओगे ना तो कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण किस प्रकार से हुआ या कॉन्स्टिट्यूशन राज्यसभा ऐसा करके डालोगे तो आपको 15-20 वीडियो की पूरी एक सीरीज मिल जाएगी, जिसके अंदर में क्या क्या चुनौतियां थी, किस तरीके से संविधान सभा का निर्माण हुआ, किस तरीके से संविधान बनाया गया, भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है सबसे बड़ा लिखित संविधान किस तरह से उसका निर्माण हुआ, उसके बारे में आपको डिटेल से जानकारी मिलेगा और बहुत ही नॉलेजफुल वीडियो रहने वाली है। तो आप अगर फ्री हो, टाइम है आपके पास में, नॉलेज चाहते हो गेन करना, तो वहाँ पर उसको देख सकते हो। अब यहाँ पे ना इस उद्देश्य के साथ में कि सर्वमान्य संविधान का निर्माण किया जा सके, इसको पूरा करने के लिए सर्वदलीय समिति बनाई जाती है, गठन किया जाता है, सम्मेलन किया जाता है, जिसमें जितने भी दल होते हैं भारत के ना, जो भी पॉलिटिकल पार्टी है वो सब आती है। सबसे पहले दिल्ली के अंदर में इसका मीटिंग होता है और उसके बाद पूना के अंदर में मीटिंग होता है। इसके अंदर में सबसे पहला मोटिव क्या होता है कि जितने भी दल है ना, पॉलिटिकल पार्टी, वो सबसे पहले इकट्ठा हो। यहाँ से एक मैं माइंड में अभी का करंट इशू जो चल रहा है भारत के अंदर में उसके बारे में आ जाता है, ठीक है, मेरे माइंड में आता है। जैसे अभी भारत के अंदर में विपक्ष ने क्या किया, सभी लोगों को मिलकर एक दल बनाया। तो यहाँ पे जो पार्टी थी ना, बीजेपी पार्टी, जो भी रूलिंग पार्टी है, उनका बार बार कहना था कि सबसे पहले तो एक हो जाओ, तब ना आप प्रधानमंत्री के लिए लड़ोगे। आप कह रहे हो मोदी को हरा दोगे, मोदी को हरा दोगे, अकेले तो हराने से रहे। और साथ में आने के लिए सबसे पहले तो आपको एक होना पड़ेगा, एक मत होना पड़ेगा, सर्वमान्य होकर आप जो भी बोल रहे हो ना, सब लोग माने कि भैया ये वाला सीट से तू लड़ ले, ये वाला सीट से तू ले ले। जब तक सब एग्री नहीं होंगे आपका तो कोई मिलना जुलना एक जैसा ही है, ठीक है। तो ये चीजें थी और इसी का फायदा उठाकर बीजेपी रूल कर रही है आज इस समय। तो यहाँ पे भी ये चीजें चलती हैं। सम्मेलन के अंदर में मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता के अंदर में एक उप समिति गठित की गई और जिसके सदस्य थे उप समिति के अली इमाम, तेज बहादुर सप्रू और सुपर सुभाष चंद्र बोस करके चार तीन लोग सदस्य थे, जिसके मेन हेड रहते मोतीलाल नेहरू। इनके द्वारा एक उप समिति का गठन किया गया। उप समिति ने अगस्त 1928 को अपनी रिपोर्ट दी, जिसके इतिहास मतलब अगर उस रिपोर्ट को अगर देखें तो उस रिपोर्ट को नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। नेहरू रिपोर्ट के अंदर में किस चीजों के बारे में बात किया गया, तो नेहरू रिपोर्ट के अंदर में ना भारत के अंदर में क्या क्या चीजें होंगी, किस तरह से संविधान बनेगा, क्या चीजें चलेंगी, उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया। जिसके अंदर में बात किया गया कि प्रांतीय परिषद के निर्वाचित जो सदस्य हों उनकी संख्या 200 हो और 7 वर्षीय सीनेट होनी चाहिए। जो सीनेट होते हैं ना, जो संसद होते हैं, संसद वो 7 वर्ष के होने चाहिए, ये यहाँ पे कहा गया। भारत के अंदर में पूर्व औपनिवेशिक, जो पूर्व पूर्ण औपनिवेशिक स्वराज मिले। पूर्ण औपनिवेशिक स्वराज होता क्या है, ये मैंने अभी ना जो फर्स्ट पार्ट करवाया था ना उसके अंदर में मैंने डिटेल से बताया था। देखो थोड़ा सा मैं ऊपर ले जाकर आपको दिखा देता हूँ कहाँ पर हमने इसके बारे में डिस्कस किया था। देखो औपनिवेशिक स्वराज की हमने बात करी थी, ठीक है। ये डोमिनियन स्टेट जो है ना, डोमिन डोमिनियन स्टेट्स, उसके बारे में बात किया जा रहा है। तो यहाँ पे ना नेहरू के रिपोर्ट में डोमिनियन स्टेट के बारे में बात किया गया कि भारत के जो भी राज्य हो ना, जो भी भारत को पूर्ण पूर्ण औपनिवेशिक स्वराज का दर्जा मिले। पूर्ण औपनिवेशिक स्वराज के अंदर में आता क्या है, तो जो भी स्टेट होंगे ना उनकी खुद की विधायिका होगी, ठीक है, विधायक शक्तियां होंगी, कार्यपालिका होंगी, न्यायपालिका होगा, सैन्य होगा, विदेश नीति होगा, और जिसके बेसिस पे अपना रूल रेगुलेशन कर सकेगा, अपना अपने हिसाब से चला सकेगा देश को। पर कहीं ना कहीं हेड कौन होगा, तो जो ब्रिटिश सरकार है वो हेड रहेगी। इस तरह की चीज़ों के बारे में बात किया गया। यहाँ पे ना जो रिपोर्ट थी ना, अगर आप कई बार पढ़ोगे, ध्यान से देखोगे, अगर आप राष्ट्रवाद की भावना आपके अंदर में बहुत ज़्यादा है तो आपको ये लगेगा कि यहाँ पे चाटुकारिता की जा रही है। चाटुकारिता मतलब क्या कि जैसे आप मालिक आप ही रहोगे, बाकी नीचे से हम सारा काम संभाल लेंगे, इस तरीके से काम करने की बात की जा रही है। पर जो बाकी जो राष्ट्रवादी विचारधारा, प्रबल राष्ट्रवादी विचारधारा के जो लोग थे, उनका ये मानना था कि भैया मेरा देश, मेरे लोग, हम राज करेंगे, तू होता कौन है भैया, तू कहाँ से आया है, तू निकल यहाँ से, हम राज करेंगे। ये इस तरह की मानसिकता थी जो प्रबल राष्ट्रवाद जिसके अंदर में था, जिसकी विचारधारा प्रबल राष्ट्रवाद की थी उसके अंदर में। पर यहाँ पे नेहरू रिपोर्ट के अंदर में पूर्व पूर्ण औपनिवेशिक स्वराज की बात की गई, ठीक है, जिसका मतलब क्या था कि भैया आप राजा आप ही रहोगे, मालिक आप ही रहोगे, ठीक है, हम गुलाम ही रहेंगे, पर यहाँ पे हमें अधिकार दो कि हम अपने खुद का कार्यपालिका स्थापित कर सके, खुद का न्यायपालिका स्थापित कर सके, खुद का हम संविधान बना सके, खुद का हमारा सैन्य गठन हो, संगठन हो, और खुद का ही हमारा पूरा ना जो व्यवस्था हो ना, विदेश नीति का, किससे व्यापार करना है, किससे नहीं करना, किससे संबंध बनाना है, किससे नहीं करना, वो हम तय कर सके। और आज के समय में अगर इस चीज़ का एग्जाम्पल देखोगे तो कनाडा सबसे बड़ा एग्जाम्पल दिख जाएगा आपको, ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, और भी कई सारे अफ्रीका के कंट्रीज के अंदर में भी देश हैं छोटे छोटे जो आज भी ब्रिटिश सरकार के औपनिवेशिक स्वराज के अंदर में शामिल हैं, अंतर्गत आते हैं। उसका स्थान क्या था कि ब्रिटिश शासन के अंतर्गत अन्य उपनिवेशिक समान हो, जो कई सारे, जैसे भारत उन्नीस सौ सैंतालीस की अगर हम बात करते हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले की अगर आप टाइम पीरियड की बात करो, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ तीस, तो उस टाइम पीरियड के अंदर में भी ना कई सारे जो उपनिवेश थे उसके पास ये अधिकार दिया हुआ था कि वो स्वराज था उनके पास में, उपनिवेश होने के साथ साथ में उनको स्वराज का अधिकार था। राजा तो ब्रिटेन के ही रहते थे, उनका अधिकार तो उन्हीं का रहता था, पर नीचे में उनके पास पावर होती थी कि वो अपने हिसाब से अपनी चीज़ों को रेगुलेट कर सके। तो ये चीज़ें हमें देखने के लिए मिल जाती है। केंद्र और प्रांतों के अंदर में पूर्व उत्तरदायी शासन स्थापित की जाए, इसके बारे में बात की, की गई। कार्यपालिका एवं को विधानमंडलों के प्रति उत्तरदायी बनाया जाए, इसके बारे में बात किया गया। केंद्रीय व्यवस्थापिका का अंदर में दो सदनों, मतलब केंद्र के अंदर में जो पूरा व्यवस्था बैठे ना, उसके लिए दो सदन का यहाँ पे निर्माण किया जाए, जिसमें निम्न सदन और उच्च सदन, लोकसभा या राज्यसभा जिसको आज के समय में बोलते हैं लोअर हाउस अपर हाउस, निम्न सदन और उच्च सदन का यहाँ पे निर्माण किया जाए। और निम्न सदन के अंदर में लोगों को कैसे चुना जाएगा, तो वयस्क मताधिकार के आधार पर जो व्यक्ति एलिजिबल है वोट देने के लिए, वोटिंग के आधार पर उसको चुना जाए, जो आज के समय में लोकसभा का इलेक्शन होता है, जिसके बाद प्रधानमंत्री को चुना जाता है, जिस सॉरी जिस पार्टी के जो नेता होते हैं उसको वोट मिला उसके पास मताधिकार है, पूरा मतलब बहुमत है, तो उसका नेता प्रधानमंत्री बनता है। और जो लोकसभा के लोगों का गठन चयन होता है वो मताधिकार के आधार पर होता है। जो भी आप वोट डालते हो, जिसने जीता वोट में जिसको ज़्यादा मत मिला उसके आधार पर उसका चयन किया जाता है। वहीं पर अगर उच्च सदन उच्च सदन की अगर आप बात करो, उच्च सदन का चयन किस प्रकार से होता है, तो परोक्ष विधि से होता है। जो भी हमारे द्वारा वोट देकर जीते गए कैंडिडेट है वो राज्यसभा के लोगों को चुनते हैं कि राज्यसभा में ये बैठेंगे, ठीक है। इस तरीके से उनका गठन किया जाता है, ठीक है, चुना जाता है। समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ, प्रांतों और केंद्र की जो शक्तियां हैं संघीय आधार पर विभाजन की जाती की गई, ठीक है। यहाँ पे इसके बारे में बात किया कि जो भी प्रांत है, जो मतलब छोटे छोटे स्टेट्स हैं और केंद्र सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसका संघीय आधार पर ना, एक संघीय ढांचे के आधार पर शक्तियों का विभाजन किया जाए, ठीक है। क्योंकि शक्तियों के बंटवारे को लेकर ना बहुत बड़ा लफड़ा चलता है। आज के समय में भी कई जगह है जहाँ पे बोला जाता है कि केंद्र सरकार डोमिनेट कर रही है, हमारे पावर हमें जीने नहीं दे रही है। और कौन कहता है, केजरीवाल जी का अगर आप ले लो एग्जाम्पल, तो सबसे ज़्यादा बार आपको देखने के लिए मिल जाएगा जहाँ पर वो हर बार कहते हैं कि ये तो दिल्ली तो मोदी जी चला रहे हैं, ठीक है। अलग अलग तरीके से वहाँ पे एग्जाम लगा रहा होता है, राज्यसभा चला नहीं दे रहा, अलग अलग तरीके से। तो यहाँ पे संघीय आधार पर किस तरह से पावर का विभाजन हो, कौन क्या चीज़ करेगा, इसके वो तय किया जाना, ये एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे बोला गया। और यहाँ पे कहा गया कि जो भी शक्तियां ना केंद्र और राज्य उसकी, उसको शक्तियों को बांटा जाए और अवशिष्ट शक्तियां ना वो केंद्र को डायरेक्टली दी जाए। कुछ ऐसी शक्तियां जो केंद्र के अलावा कोई और हैंडल नहीं कर सकता, जैसे सेना की बात हो गई, बाकी चीजों की बात हो गई, तो केंद्र सरकार उसको हैंडल करेगी, उसके लिए यहाँ पे कहा गया। सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली उसको समाप्त करके संयुक्त निर्वाचन प्रणाली का निर्माण किया जाए। असांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली क्या होता है कि भैया ये वाला इलाका हिंदुओं का है, इसमें हिंदू रहेंगे, ये वाला मुस्लिम का है, इसको मुस्लिम अलग कर देंगे, मतलब अलग अलग तरीके से उसको बांट देना सांप्रदायिक आधार पर, इसके बारे में बात की गई थी। पर इसको समाप्त करके यहाँ पे संयुक्त निर्वाचन प्रणाली के बारे में बात की गई। क्योंकि ब्रिटिश सरकार ने क्या किया था कि जैसे ही मुस्लिम लीग का स्थापना हुआ तो उसके बाद ना मुसलमानों के लिए अलग से एक कॉन्स्टिट्यूशन बांट दी कि भैया ये वाला जो एरिया ना मुसलमानों का, यहाँ पे मुस्लिम का ही होने वाला है, ऐसा करके। और आज के समय में अगर आप 2023 की बात करोगे तो बिहार और बाकी जो जो गैर बीजेपी शासित राज्य हैं उसके अंदर में इसी चीज को बढ़ावा दिया जा रहा है कि हम सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को लेकर आएंगे। सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली अब कैसे आएगा, तो आपको पता होगा अभी कास्ट सर्वे हुआ जिसमें जातीय जनगणना जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, जहाँ पे जाति आपकी क्या है, आप ब्राह्मण हो, अच्छा आप चमार हो, अच्छा आप राजपूत हो, अच्छा आप शूद्र हो, ऐसा करके उसको बांट दिया गया, अलग अलग उसमें बांट दिया गया। अब वहां पे लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा है कि भैया इससे मेरा बेनिफिट क्या हुआ, ठीक है, इससे बेनिफिट क्या हुआ। अगर मेरी कास्ट पता चल गया किसी को कि मैं चमार हूँ, लोगों को सरकार के पास में डाटा चला गया कि वो ये है, तो उसके बाद क्या मैं अमीर हो जाऊंगा, क्या मैं मेरी कास्ट क्या चेंज हो जाएगी, क्या होने वाला उसे परिवर्तित क्या होगा, क्या मेरा लड़का जो पढ़ नहीं रहा था, ठीक है, या मेरे लड़के के पास जो पढ़ने के पैसे नहीं थे, क्या उसके पास पैसे आ जाएंगे, क्या चीज़ होगा, इससे परिवर्तित क्या होगा। तो यहाँ पे ना लोगों का कोई फायदा नहीं होना, पॉलिटिकल एक एजेंडा तय किया जाता है उसके बेसिस पे वो यहाँ पे स्टार्ट कर दिया जाएगा। 2023 के बाद जब 2024 का इलेक्शन देखोगे ना तो ये बढ़ चढ़कर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और 2023 की लास्ट में जब इलेक्शन होने वाला है आपका, राजस्थान और दो तीन स्टेट्स के अंदर में, राजस्थान मध्य प्रदेश के अंदर में, तो ये चीज़ें बढ़ चढ़ कर आपको देखने के लिए मिलने वाली हैं। किस तरह से कास्ट सर्वे का उपयोग किया जाएगा इलेक्शन के अंदर में, किस तरीके से योजनाएं लेके जाएंगी। अब यहाँ पे क्या रहेगा ना कि लोगों को ना, पहले क्या था, हिंदू मुस्लिम के आधार पर लड़ाया जाता था, वहाँ पे जाति का कोई रोल नहीं होता था कि भैया ये ब्राह्मण है, ये राजपूत है, ये चमार, ये है, वो है, ऐसा करके इसका जाति का कोई रोल नहीं होता था। अब यहाँ पे ना रोल क्या, वहाँ पे रोल होता था हिंदू मुस्लिम का, ये हिंदू ये मुस्लिम है, हिंदू मुस्लिम से लड़ना है, हिंदू मुस्लिम से लड़ रहा है। पर यहाँ पे अब रोल क्या होगा, जाति के आधार पर लड़ा जाएगा, ठीक है कि ये राजपूत है, ये ब्राह्मण है, ये तो बनिया है, ये तो ये है, तो यहाँ पे जाति के आधार पर इसको लड़ना, तो ये चीज़ आ जाती है यहाँ पे। यहाँ पे अब आगे हम बात करें तो विधानमंडलों में दस वर्ष के लिए धार्मिक अल्पसंख्यकों का आरक्षण हो, ठीक है। आरक्षण के बारे में तो कई बार डिबेट होता है भारत के अंदर में कि आरक्षण, हमारा जो भारतीय संविधान है उसके अंदर में भी एक डाला गया, क्लॉज डाला गया, जिसके अंदर में जो भी लोगों को आरक्षण दिया जाता है ना कि ये इसको आरक्षण मिला, चाहे कास्ट के बेसिस पे हो, चाहे इकोनॉमी के बेसिस पे हो, आर्थिक जो आर्थिक उसके आधार पर कि इसका आर्थिक स्थिति कमजोर है उसके आधार पर हो, वो एक टाइम पीरियड के लिए दिया गया। ऐसा नहीं था कि लाइफ टाइम के लिए आप आजीवन आपको मिलता रहेगा, वो दस साल बीस साल, जैसे ही आप गरीबी रेखा से बाहर आते हो ना, एक ऐसी कैटेगरी में आ जाते हो कि यहाँ पे आप अपना भरण पोषण कर सकते हो, आप आगे बढ़ सकते हो, बाकी जो लोग हैं उनके साथ सम एक साथ दौड़ सकते हो, चल सकते हो, तो वहाँ पे उस चीज आपका जो आरक्षण वहाँ पे खत्म हो जाना चाहिए, इस आधार पे बनाया गया। पर आज के समय में आप देखोगे तो बहुत सारे जो ऐसे लोग जो कहीं ज्यादा आगे हैं, ठीक है, कहीं ज्यादा आगे हैं उस आरक्षण के जो लाइन है सीमा उससे, फिर भी वो आरक्षण ले रहे हैं, वो आरक्षण को छोड़ना नहीं चाहते। तो ये चीजें हैं और यहाँ पे ये चीजें दिखाई जाती हैं। तो यहाँ पे जो धार्मिक आधार पर अल्पसंख्यकों के आरक्षण की बात की गई थी वो ओनली दस वर्षों के लिए किया गया। नेहरू रिपोर्ट के अंदर में, नेहरू रिपोर्ट जो था कोई संघीय पहलू के बारे में बात नहीं किया गया। सीनेट के गठन और संघीयता के सिद्धांतों को अपनाए जाने के बावजूद इस प्रांत के अंदर में समान प्रतिनिधित्व नहीं था। इस प्रकार का जो संघीय सिद्धांत था वो वास्तव में लागू नहीं किया गया। 1919 के जो भारत सरकार का अधिनियम था उस सीमा तक में विकेंद्रीकरण की बात सामने रखी गई, ठीक है। केंद्र में रियासतों का संबंध स्पष्ट नहीं था। केंद्र और रियासत जो भी छोटे छोटे राजवाड़े थे उनका किस तरह से संबंध बनेगा उसके बारे में कोई यहाँ पे स्पष्ट नहीं किया गया। यहाँ पे रियासत मतलब जो पाँच सौ पैंसठ राजवाड़े थे ना उसके बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है। जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि भारत एक नहीं था, पाँच सौ पैंसठ टुकड़ों में बटा हुआ था, इसके बारे में यहाँ पे बोला जा रहा है। समिति ने संघीय संविधान की स्थापना पर विचार किया परंतु इसके व्यवहारिक रूप नहीं दिया। यहाँ पे विचार तो किया गया कि इस तरीके से संघीय संविधान हमें बनाना चाहिए, पर इसको प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। इस रिपोर्ट की सांप्रदायिक परेशानी यह थी कि स्पष्ट रूप से सामना करने के लिए भारतीय को लगातार कोशिश मतलब इसमें साकार नहीं हुई कि किस तरीके से क्या चीजें चलनी है। मतलब रिपोर्ट बनाया गया, काफी सारी चीजें इसमें अच्छी बताई गई, पर उसको सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। रिपोर्ट के रूप में कहा गया कि जो सुरक्षा के उपाय है ना, गारंटी देकर अल्पसंख्यक समुदाय का विश्वास उत्पन्न किया जा सकता है। अब देखो देखो एक कहीं ना कहीं एक ऐसा तबका था भारत के अंदर में, सच्चाई है, भारत के अंदर में एक ऐसा तबका था जो कहीं ना कहीं बहुत पिछड़ा हुआ था।
ठीक है, जिसको आगे लाने की जरूरत थी, मेन जो मेन स्ट्रीम है ना उसको लेकर आने, तो उसके अंदर में लेकर आना जरूरी था। तो अब उसके लिए क्या था ना कि अलग अलग तरह की चीज़ें की गई कि उसको हम गारंटी योजना देंगे, भैया इस तरह है, एकदम आपको आगे आ जाना पड़ेगा, आपको आरक्षण होगा, ये चीज़ होगा, वो चीज़ होगा। तो ये चीज़ें भी यहाँ पे रखी गई, ठीक है, जिसके कारण से सभी लोग एक साथ आगे बढ़ सके। ऐसा ना हो कि एक तबका बहुत ज़्यादा पिछड़ा हो या एक तबका बहुत आगे हो, एक तबका तबका बहुत आगे या बहुत पीछे हो, ये चीज़ें यहाँ पे कही गई। समिति के द्वारा यहाँ पे प्रस्ताव के बारे में बात किया गया कि क्या प्रस्ताव है, किस तरह की चीज़ें, उसके बारे में यहाँ पे बात किया गया। समिति के द्वारा जो प्रस्ताव थे, समिति के द्वारा जो प्रस्ताव प्रस्तावित किया गया, इसके अंदर में प्रस्तावित संविधान के अंदर में धर्म और ईमानदारी स्वतंत्रता देने की बात की गई। धर्म मतलब जो <clears throat> यहाँ पे मैं अगर डिस्कस करूँ डिटेल से, तो समिति के द्वारा एक प्रस्ताव पारित किया गया जिसके अंदर में संविधान के अंदर में धर्म और ईमानदारी के बारे में बात की गई कि किस तरह का धर्म है, क्या ईमानदारी है, किस तरह से चीज़ें होनी चाहिए, क्या चीज़ें उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया। आत्मनिर्णय सिद्धांत जो था, आत्मनिर्णय सिद्धांत के आधार पर मुस्लिम बहुसंख्यकों और प्रांतों को पृथक करने के लिए, बांटने के लिए राजनीतिक सांस्कृतिक की पहचान देनी होगी, इसके बारे में डिस्कस किया गया। सिंध और बॉम्बे जो प्रेसिडेंसी थी उसको अलग करना होगा, इसके बारे में कहा गया। उत्तरी और पश्चिमी जो सीमांत प्रांत था उनको पूर्ण राज्य का दर्जा देना होगा, इसके बारे में यहाँ पर कहा गया। ये सुझाव दिए गए समिति के द्वारा, प्रस्ताव किया गया कि ये चीजें हमें करना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे धर्म और ईमानदारी की बात की गई कि इसके आधार पर हमें स्वतंत्रता देनी होगी, ठीक है। आत्मनिर्णय सिद्धांत के आधार पर मुस्लिम बहुसंख्यकों प्रांतों को राजनीतिक सांस्कृतिक पहचान देनी होगी। ये जो लाइन है ना सेकंड वाली की मुस्लिम बहुसंख्यक, यहाँ पे इसका रीजन पता क्या था कि ये अलग देश की ना एक मांग उठने लगी थी पूरे उसमें कि किस तरीके से अलग हमें राज्य चाहिए, अलग ये चाहिए। तो उसके बाद यहाँ पे उनको खुश करने के लिए ना इसके बारे में यहाँ पे बोला गया। सिंध और बॉम्बे प्रेसिडेंसी को अलग करना होगा, इसके बारे में बोला गया। उत्तर और पश्चिमी सीमा प्रांत के अंदर में पूर्ण राज्य का दर्जा चाहिए, इसके बारे में बोला गया। और पृथक चुनाव प्रणाली को समाप्त करना होगा, अलग अलग जो चुनाव प्रणाली है ना, इधर अलग इधर अलग, उसको समाप्त करना होगा, इसके बारे में भी बोला गया। मुस्लिमों के लिए जो केंद्र और अल्पसंख्यक है ना, उनके प्रांतों को यहाँ पे प्रांतों को अलग करने के बारे में बात किया गया, जो मुस्लिम है और अल्पसंख्यक उनके प्रांतों को बांट दिया जाए। उत्तर जो पश्चिम सीमा के अंदर में गैर मुस्लिम है और सीटों के जो आरक्षण है उसके आधार पर सभी जो चुनाव निर्वाचन मंडल है उनके आधार पर होना चाहिए। जैसे जो भी गैर मुस्लिम और मुस्लिम है, जो निर्वाचन मंडल है उसके आधार पर चुनाव होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बटा हो कि ये वाला इलाका मुस्लिम का, ये वाला हिंदू का, इस तरीके से बटा ना हो और प्रॉपर तरीके से एक बार में चुनाव हो, एक तरीके से चुनाव हो, हिंदू का अलग हो रहा, मुस्लिम का अलग हो रहा, उसके लिए अलग, इस तरह की चीज़ें ना हो, इसके बारे में भी यहाँ पे प्रस्ताव सुझावित किए गए। यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट्स उठाए हैं जो आपके बुक में दिया गया है। मैं आपको यहाँ पे ये भी सजेस्ट करूँगा कि जो भी स्टूडेंट हैं वो एक बार अपनी जो बुक है ना आपकी, उसको जाके जरूर पढ़ें। अगर इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप बुक को स्टडी करते हो तो आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाला है। साथ ही साथ आप थोड़ा सा विकीपीडिया पे भी टाइम निकाल कर नेहरू रिपोर्ट को पढ़ें, जिससे आपको एक जो विजन है ना वो क्लियर होगा, बहुत अच्छे से आपको चीज़ें समझ में आएंगी।
जिससे आपको चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी, पॉइंट्स क्लियर होते जाएंगे और आपके माइंड में लॉन्ग टाइम के लिए वो चीज़ें रहेंगी, ठीक है। और वीडियो को जब भी आप देख रहे हो तो यहाँ पे एक ट्रिक अपनाएं, जो भी आप वीडियो देख रहे हैं, जो भी इसके अंदर नोट्स हैं उसको नोट डाउन करिए, आप उसको लिखें, वीडियो को दो तीन बार देखें, जिससे आपके ना पॉइंट्स क्लियर होते चले जाएंगे। आप कई बार बोलते हैं, स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं कि सर हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं बट हमें याद नहीं रहता, चीज़ें नहीं रह रही, तो वो उसका रीज़न ये है कि आप पढ़ तो रहे हो, सिर्फ रट रहे हो, पढ़ नहीं रहे हो, उसको देख के टाइम पास कर रहे हो। वो सही तरीके से अगर अपनाओगे तब आपका उसका रिजल्ट दिखेगा और समझ में भी आएगा। यहाँ पे वीडियो एंड में मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप सभी व्यूअर से, जो भी हमारे The E Nub के परिवार के हिस्सा हैं, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। आपको क्या करना है, सबसे पहले हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब करना है। The E Nub के ऊपर में MA History से रिलेटेड और भी बीए और जितने भी एकेडमिक कोर्स से रिलेटेड जो भी अपडेट है आपको टाइम टू टाइम मिलने वाला है, सारे आपकी वीडियोस आती रहेंगी, तो यहाँ पे इसको सब्सक्राइब करना है। और नब इन्फो पे IGNOU से रिलेटेड, आपके कॉलेज से रिलेटेड जो भी अपडेट है, एग्जाम, असाइनमेंट, सबके बारे में वहाँ पे अपडेट मिलने वाला है, तो वहाँ पे उसको भी सब्सक्राइब करना है। जो The E Nub का परिवार है हमारा वो साठ हज़ार का हो चुका है। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किए वो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें और हमारा जो गोल है एक लाख का, उसके तक हमें पहुंचाएं, वहाँ पे हमें पहुंचाएं। आपके एक एक सपोर्ट से ना, एक एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे से मेहनत कर सकें और अच्छे से आपके लिए वीडियो बना सकें और अच्छी आपकी वीडियो लेकर आ सकें। तो यहाँ पे वीडियो में एंड करूँगा। अगर आपको नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में जाइए, गूगल Blogger का लिंक मिल जाएगा और गूगल Blogger से आप डायरेक्टली MA History के नोट्स को स्टडी कर सकते हैं। इस वीडियो का नोट्स भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much watching, thank you listening me, bye bye, take care, all the best. और जो हमारा थर्ड पार्ट है जिसके अंदर हम उन्नीस सौ पैंतीस के कानून के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो जल्द ही आपके पास में वीडियो आ जाएगी। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Bye bye, take care, all the best.